संसार को 14 वटा सवेंद अगलाई माल मद्दे 8 वटा को गारो नेपाल जसले इस सुन्दर द्रिशियरू बनाऊँछा तरा इस द्रिशियरू सुन्दर मात्राइनन एवटा ठुलो खत्राब बनियून एवटा टाइम ब Comput जस्तों जुन कुनेपनी बैला फुट न सकषा जसले लाखों बान से लाए असर बार न सकषा ईनेर लाए गलउट वनिन्स और थात Glacier Lake Outburst Floods Glacier को आस्पास होनी तक्षियो लेक जुन कुनेपनी बैला फुट न सकषा प्रेटा ठुलुव बाड़ी तेसले लेवना सक्षा 2018 में युटा इंदी मुवी रिलीज वहेगो थियो केदार नाथ वन्ने जुन 2013 को एक्चुल केदार नाथ वैली को फ्लोड बार्टा इंस्पार थियो जस्पाटा 6000 मन्दा देरे बेक्तिकों मृत्ति वहेगो रहेसको कारड पनी एवी रेंफाल रचोरा बारी ग्लीशेर लेग फुटेर वहेगो थियो नेपालमा पनी बिगत कार दसकरूमा रेगुलर इंटर वल्मा दुई दर्जन मन्दा देरे ग्लाफ इवेट वहेगा शन इन्फाट देरे वटाइस्ता ग्लीशेर लेग कर लाएता केई दसे देही ट्राकिंग बनी गरियेगो शा जस्ते यो दुईटा पिक्चर एरनूस यो स्थोलो खुम्बू को इमजा लेग को पिक्चरो यो दुईटा लेग को साइज को डिफरेंस ला एरनूस बिगत का केई दसकर मा यो लेग को साइज एक दमे ठुलो वाएकुछा रो यो कुने बनी बला फूट ना सक्षा आफे बनी फूट ना सक्षा अथवा यवड़ा सान ओ लैंस्लाइड ले वाकुने विचाल ले बनियो फुट्टा सक्षा इसी मोड को 2010 को स्टडियों सा नेपाल में इस्तो आई प्रायरिटी रिक्समा एकाईश्वडा ग्लीशेर लेक्षा जस्मते चाउटा एक दमे वेरी हाई रिक्समा छा रा ग्लोबल वामिंग रा क्लाइमेंट चेंज को इंपाक्ट बड़े संगे इन्यरू जन देरे खतरनाक भईकाशन सुरूगरों यो ग्लीशेर लेक आउटबर्स फ्लरड अथवा ग्लोफ कसरी आउँचा बने रा माथी मालमा देरे पर सम्म स्नोफाल होंदा त्यो स्नोफाल कॉम्प्रेस वारा आइस को डिका बन्चा योक एही मीटर तेखी 100 किलमीटर सम्म को डिका उन सक्छा रा यो स्लोली मूब पनी गर रहे कोंचा इसको साइज पनी बढ़ने गटने चली रहे कोंचा रा यही ग्लीशेर को आइस पकले रे इसको ओरी परी पानी जम्छा जस बाट ग्लीशेर लेक बन्चा यो पानी खोला बन्रबनी बग्रा सक्तियो तर यो ग्लेक को ओरी परी माटो डोंगार लेसलाई रोके रहे कोंचा जसला आमी मोरेन मन्चा रो एसले ने यो glacier को natural dam को कामगर रहे को उन्छा तरह केही कारड़ले यो मुरेन बथके हो ने यो सबे पानी 81 एके चुटी तौला जान्छा रो बाड़ी बन्छा रो एसलाई ने यामले glacier lake outburst flood बन्छा जोन एक्जाक्ली लास्ट मैना सिक्कीम को लोनाक लेक मा वहेगो थियो जसते यो फोटो मा तपे साउथ लोनाक glacier देखना सक्रून छा रो एस बाड़ा ने यो साउथ लोनाक लेक बनी वने गो छा रो एसको यो छेव मा यो मुरेन डैम हो सैटलाइट इमेज बाड़ा यो लेक ला एरने हो बने 17 सेप्टमबर 2023 मा यो लेक को एरिया 162 एक्टर थियो एसको 10 दिन मा यो लेक को साइज बढ़ेरा 162 एक्टर पुगियो देरे छी टो आइस पगलेरा यो एती देरे पानी बने बसी यो मुरेन डैम बतकियो र यो पानी तला बाड़ी बन रगयो जस्माटा 14 दाना कम्रित्यू र एक्से बंदा देरे दाना अजिबनी ब्यपत्ता शन र यो इमेज तेशको बनी 10 दिन पचीको जस्मा एक्से एक्टर एरिया को पानी गाय बईशेगो शा जम्मा 60 एक्टर मा मात्रा पानी बागी छा एकासे एती ठूलो अमाणटा पानी आउने वेवेशी यो गलाफ ओरू एकदमे खता नाक उन्चन र नेपाल गलाफ को ठूलो खत्रा मा छा अवाइलेबल इन्फर्मिशन उन्चार नेपाल ले अईली सम्मा 24 ओटा गलाफ देखी सएको छा जस्माद्दे 14 ओटा नेपाल वितरी गलीशेर बाट थियो र बाकी 10 ओटा टिविटेन साइड को गलीशेर को ओवर स्पिल थियो नेपाल मा अर्लिश्ट रेकार्ड वाएको गलाफ लगबग 45 पर सगाडी माचा पुछरे मालको नर्दन साइड को आसपास मा आयेको थियो जसले पोखरा वैली मा पचास थेकी साथी मिटर गईरो डेवरिस जम्मा गरेको थियो क्लियर डेटा नवाए पिने इस्टे तियो इरिया मा ठुलो ख्षेती गरेको मानीं छ अरुपन इस्ट देरेवटा गलाफ इवेंट अरो टाइम टाइम मा उदे आयेको थियो तर नेपाल सरकारले इस तरफा द्यानने धियेको थिये न बट अगस्ट 1985 मा यो सबे चेंज वयो सगर माथा नैशनल पार्क को वैसन साइड मा लांग मोचे गलेशियर छ र एसले दीख सो गलेशियर लेक बनाएको छ जुन तियो दिन फुटियो शेरपा वासामा सो बनेको लेको तेसे ले तपरिया देरेवटा गलेशियर लेकरको नाम को पछाड़ी सो पाउन उन्छा जसते सो रोलपा र इंजा सो तियो दिन दीख सो फुटे र त्याहा को पानी बोटे को सिमा पुगियो त्याहा बाटा खुम्बू एरिया को दूद को सिमा एसले गड़ता एसको 11 किलमेटर तला अल्मोस्ट बने र कम्पलीट भईशे को नामचे स्माल आइडरे लेक्षिटी प्रोजेक्ट अल्मोस्ट कम्पलीटली दोस्त भईओ रपात जाना को जियान पिनी गएो एवरेस्ट बेस्ट कैम्पुग ने मेन ट्रेकिंग रूट को लामो सेक्षिन एसले डामेज गरी दियो ट्रेकिंग सीजन को समर मनसून को ब्रेक भईकले त्योदिन त्याहा देरे जाना को जियान गए न नत्रा पिक ट्रेकिंग सीजन भये को भये तियो दिन त्याहा सयोग जियान जाना सक्तियो नामचे मा अरिक अपता आट बजार लाग थियो आट बजार को दिन यो गटना गटे को भये पनी सयोग जियान त्याहा जाना सक्तियो योड़ास्ट्ट योंन सार् तियो गलप्मा देखी 10 मिलेन क्यूविक मिटर पानी जम्माँ चार गण्टामा बग्य को थियो योट अलमपिक साइज को स्विंग पूल मा जम्माँ पचेस स्य क्यूविक मिटर पानी उन्च सोत्यो चार गणटा मा अल्मोस्ट चार अजार वडा सुइंग पूल भर्रा मिलने पाने रिलिस भाई को थियो यो गट्नाको महिनों सम्मा तियो एरिया अस्तवियस्त भाई को थियो दिख्सो ग्लेसेर लेक फेरी रिफर्म भयो तर एंड मोरेन पुरे ब्लाक भयना रपकलेको पानेरू थोरे अमाउंट मा बाईर निसकीने बाटो खुला भयो तेसे लिए अब यो एरिया खत्रामा गरी दईना साइज को इसाबले यो ग्लेशेर लेक एकदमे सानो थियो तर एसले पारक की इम्पाक्ट एकदमे ठुलो वायो एसले अरक कुरा केपनी क्लियर गरे बन्दा सबे ठुलो ग्लेशेर लेकले मात्र ठुलो रिक्स राखशा बन्यों इना सानो लेकले बनी ठुलो रिक्स लियोना सक्षा यो ग्लाफ को स्टडी गरना इसी मोड UN इन्वेस्टी र नेपाल सरकार को त्यवेलाको Water and Energy Commission Secretariat ले जोईंट अपरेशन ने गरेगो थियो यो किने इम्पोर्टेंट सहां दा यो ने नेपाल को पईलो ग्लाफ को स्टडी थियो रहे एसको डीटेल्ट रिपोर्ट बाइरा आये बची एस ते अरुठ हमाबने रिक्स होनो सक्षा बनर यो स्टडी लाइक कांठीनी गरन परचन ने निसकर्च निकालियो इसी मोड ले नेपाल मा ग्लीशियर रा ग्लीशियर लेक को योटा इन्वेंटरी ने बनायो जसको लागी पूरानों मैप अरू रा 1980 रा अरली 1990 खो स्टलाइट इमेजर रा यूज़गर रा योटा लिस्ट तयर पारियो एसको लागी नेपाल लाइट चारोडा रिवर विस्टिन को सेक्षन मा डिवाइट गरियेको थियो कोशी, गंड़की, करनाली रा महाकाली 2001 को इन्वेंटरी ले 322 बाउनोडा ग्लीशियर नेपाल मा सबना देखायेको थियो पसे 2009 मा योटा नोया इन्वेंटरी बनायो लाइनसाट 5 रस सेवेन को सैटलाइट को नोया अपडेटेट इमीज अरबाट नोया इन्वेंटरी क्रियेट गरियेको थियो जसले नेपाल मा 3800-88 ग्लीशियर सबना देखायेको थियो यो दुए उटा इन्वेंटरी को डेटाला कॉम्पेयर गर नेपाल मा 2001 मंदा 2009 मा देरे ग्लीशियर देखीन सबनायो एसमा ग्लीशियर को नोमबर बड़ेको अन्दा पनी साइध पुरान इन्वेंटरी मा पुरानो मैप अरूरो पुरानो टेक्नोलोजी यूज गरिको कारणले सब पे ग्लीशियर अरू रिप्सडेंट बायको थिये न और अजे दुटा इन्वेंटरी को कॉमपेरिजन मा गोल माल जाई ग्लीशियर लेक को नोमबर मा सा जस्ते 2001 को इन्वेंटरी मा कोशी बेसिन मा 1062 ओडा ग्लीशियर लेक शियो तर 2009 को इन्वेंटरी मा जम्मा 599 तेस्ते गण्ड़की बेसिन आपनी 338 बाट गटेर 116 बायो कॉर्णाली आपनी 907 बाट गटेर 742 बायो रा महाकाली बेसिन मा 16 बाट गटेर 9 अपडेटेट इन्वेंटरी मा ग्लीशियर को नमबर बड़ेगो थियो तोरा ग्लीशियर लेक को नमबर बने 37% गटेर 2323 बाट 1466 पुगयो यो अपडाउन मा दुइटा कुरा बायो कुनो सक्सा पहिलो ग्लीशियर को नमबर जस्ते पुरानो इन्वेंटरी मा सबे कुरारू अपडेट बायो थियो अथवा देरेवटा मिश्टे करो तियो डेटा मा थियो तेसेले नवय इन्वेंटरी मा यो सबे अपडेट बायो र औरको साइथ सानो लेक करू जोडियर ठुलव बनेो अथवा ग्लोबल वार्मिंग ले पुरे लेक नहीं आबामा उडेो जे वाए पिनी इसले के कुराचे क्लियर शा बन्दा एस्टो ग्लीशियर रा ग्लीशियर लेक करको रेगुलरली पास बर्षा दोस बर्षामा रेगुलरली स्टडी चे वैराखनू बर्षा एती बन्दे गड़ा सपे ग्लीशियर रा सपे ग्लीशियर लेक करू रिस्की सा बन्नीबन योई न कत्रोज साइथ छा, कत्रोग एकसपाण्ड हो दिछा, मोरन को कंडि 맛있는 कस्तो छा शात साथे सोचीक नमी खंडिशन कस्तो छा एसको ओररिपरी कत्री वरा बस्ती छा कस्तो हालको पूल अरू छा, कते उटा आइडर पावर प्रोजेक्ट अरू छा, तेस्तो देरे उटा क्राइटीरियाला सेट गर रहा, यो ग्लेशियर रा ग्लेशियर लेक अरलाई, तिन उटा कैटेगोरी मा डिवाइड गरियेको छा, आई प्रायरेटी जसको डीटेल्ड फ तर इता नेपाल वित्रक मात्रे भयो, यो बाइक अरुपनी 24 पच्चेशोटा नेपाल के छेव माँ टिबेट इन साइड माँ छा, जसले आई मिला पनी ठुलो इम्पैक्ट पार न सक्छा, पूर्बा नेपाल को उंगो बेशिन माँ लेक 464 छा, जसले टिकिंग टाइम ब सो रोलपा ग्लीसियर लास्ट साथी बर्समा साथ गुनाले बड़ी सकेगो स, एसले गर्दा इसको तलब हैको तामा को सी वैलीमा बसने मांचियरू ठुलो रिक्स मा थिये, 2000 मा नेपाल सरकार रा इंटराशनल पार्टर हरो मिले रहोटा 70 मीटर लामो कैनल बनायर, यो लेक पानी लाई रोवालिंग खोलामा पुर्यमने बाटो बनेयो, र एसले गर्दा यहांको वाटर लेबल 3 मीटर ले गटियो, तियो बेला सो रोलपा को रिक्स मिनिमाईज गर्णक निम्ती, एसको वाटर लेबल 20 मीटर गटरन परचा बनेये को थियो, तरपनी यो तियो बेल कैनेल बनायर, बाईरे रिलीज गरेगुले, त्या प्रेसर देरे अक्मिनेट बाए न, र नजाई कतिती ठूलो बुईचाला जान दा पनी, त्यो प्रेसर ले गर्दा त्यो पुरे गलाफ को बाड़ी आये न, त्यो दिन सो रोलपा फुटे को वे, साइद अजय देरे जा बाड़ी गलाफ के कारण ले भयको अनर, अन्मान गरियेको थियो, पसी सेती न दिवा, मात्ती योडा ठुलो पईरो गयेको ले यो भयको अनर, प्रमाधित भयो, गलाफ बाट यो बाड़ी न आये पनी, फ्लास फ्लोड ले के गरन सक्चाम दे देखाने योटा एक तमी, रिसेंट इवेंट यो, रियालिटी केओ बंदा, ग्लोबल वामिंग बड़े संगे, आमरे इमाल मा आइस पगलने रेट पनी बड़ेको श, 1960 सम्मापनी सगर माथा को छेवमा रहेको, एमजा गलीशियर मा सानो सानो दोथिंडा पोखरी मात्रे थिये, तर अईले आइस प्रवेंदा देरे पूर्वी नेपाल मा सा, कोसी बेशिन मा मात्रे बयली शोटा इसतो खतरनाक लिक करूछा, जुन मत देखकुने एवटा फूटे वने पनी, कोसी नदी मा ठुलो बाड़े होनी अला छा, रा आमरो बुभाग माता जुन सुके बेला पनी बुईचाल गलाफ को सम्मा आपनालाए जन देरे बढ़े दिन्चा, तर अब आम संगो अप्सन ची के रहेता, गलाफ कसे ले कंट्रोल कररा कंट्रोल होनी वाला चीज ता है न, एसको सोलुचन मनेगो एजार मैपिंग मात्रे हो, एटा अरली वार्निंग सिस्टम, SMS बाटा होस, रेड गलेशियर माँ एट टेकनिक बाट पानिक लेवल पनी कम भएको छा, रा आइटर एलिक्सेटी पनी जनरेट भएको छा, तर एती देरे आयाल्टी सिट माँ जाहा नकुने रोड चा न अरुकुने फैसलीटी छा, सब एकुप्मेंट अरू, एलकॉप्टर बाटा है लानु जस्ते सोरोलपाको पानिक लेवल कम गड़ा, तेसली असर पार्र सकने तामा कोशीको एरियाको आस्पास्पस्णे मांची अरलाई, यो सबे इंटरेस्टनल कम्यूटी ले त्याको मोंगो डूंगा खोस्णक निम्ती, अथवा अरू केईकुरा माइनिंग गरग निम्ती, फैलाईगो व्राम मन्चन, नेपाले टायमस केवटा रिपोर्ट मां दोलखार आ कास्टनल को चार से साथ जाना, बाचस पन्ने स्ट्वेंट पा गरेके इंटरिव्यमां वान थार्ड ले गलिशेल फ्लोडिंग ने उदेन, यो सबे जूटो बनेगा थिये, सोरोलपाको ग पर्चा गर्ण पर्चा मन्ने कुला, तेसे बने चित्ताजी बुझनी वाला से न, र सम्हाओ पईसा जूटी आले पनी, आमले डेंजरस गलाफ वर्ण मा त्याहां को पानिक लेबल कम गरे वने पनी, बविशे मा उनसकने ठूलो बाड़िको संभाबना पूरे कम बने उद ठूलो खत्राशा बंदे गर्दा मात्र तपयरला तर्शन निम्ती अथा डरण निम्ती बातरे वीडियो बनाया कोई न, तर एट इसे एसको बारे मा आमले जानकार उनचे आवसिक्ष, सम्मधिन निकायमा जसले एसको बारे मा सोल्चन बनाऊ दे नुँँच, जसले एसको कर दो